नमस्कार दोस्तों खेसे हैं, आपसे भी आशा करता हूँ, आपसे भी अच्छा हुँगे फइंड्स में बताना चाहता हूँ मेरे जितने भी भी वाइवोड सरो आज की टाइम जो यह जो टाइम चल रहा है, यह समय बहुत खराब चल रहा है दोस्तों क्या है कि अब देखो जो कॉरोना है ये काफी पिक पे जा चुका है और कई तरह की बीमारियां हो रही है और इससे क्या है कि हर आदमी परेशान है तो दोस्तों इस तरह से क्या है कि आप सभी को सेफ रहने की जुरूत है और काफी ज़्यादा जो गौर्रमेंट के रूल है उ जो कि बिल्कुल भी अच्छी नहीं है उनको जो है वो एक बड़े होस्पिटल के अंदर मॉंबई में एड्मिट किया गया है तो दोस्तों बताना चाहता हूं जो जितने भी हमारे केल राउल की जितने भी फैंस हैं और जो भी उनको सपोर्ट करते हैं वो सभी जो हैं उनके लिए तहे दिल से जो हैं वो उनके लिए दुआयों करें और क्या है कि वो आशा करेंगे जल से जल ठीक हो जाएं और वो अपने जो लाइफ है वो इससे अपनी साब से आगे से अपनी खेल के परती वो जुड़ जाएं तो दोस्तों बताना चाहता हूं ये जो कोरोना पें और प्रपर तरीके से जो वायरा से यह एर के अंदर गुल चुका है दोस्तों तो जितने भी पुरानी बिमारिया हो रही है लोगों को तो उनके उनके अंदर जो है एंटीबोटी नहीं बन पारी है इस वज़े से कहीं जदा दिक्कत आरी है दोस्तों तो क्या है कि आप से खाल रखें और हमेशा जो है अपना वो प्रोपर तरीके से सैनिटाइज और मास वज़ेर का डिस्टेंस डिस्टेंसिंग का आप जो है वो पालन करें दोस्तों जितने भी मेरी वीडियो वीवर्स जो है वह देख रहे हैं यह केल ट्राउल के लिए यह वीडियो है क्योंकि क्या है कि अभी जो है फिलाल उनकी स्थिवी बहुत कंपीर बताई जा रही है और हो सकता है उनकी जो सर्जरी है वो चालू हो जाए और हम आशा करते हैं कि का यह जल्दी वो तयार होके और हमारे सामने जो है वो मैदान पे लोटेंगे जब भी यह जो कोरोनापेंडिमिक ह के जैसे ही जाएगा तो दोस्तों के लगा उनके लिए जो है अभी दूआ की जरूत है जितने भी मेरे वियोर से मैं उसे गुजारिश करूँगा के इनके लिए जरू दूआ करें और अपना खयाल रखने से भी धन्यवाद दोस्तों